नमस्कार दोस्तों, दोस्तों OnePlus Nord जिसका हमें काफी दिनों से इंतजार है OnePlus का record रहा है दोस्तों अभी तक high and flagship smartphone launch करने का लेकिन OnePlus Nord series के साथ में ये सिलसला भी खतम होने वाला है और फिलाल OnePlus affordable price range में आपको एक premium experience प्रोवाइट करने जा रहा है मैंने सूचे क्यों न इस smartphone की price, availability, specs और images इसी वीडियो में आपको clear कर दू क्या के आपको मिलेगा, क्या के आपको नहीं मिलेगा, इसकी price क्या होगी, availability कब तक हो पाईगी है सारी चीजे इस वीडियो में हम लोग clear करने वाले, इसलिए बने रहे हैं इस वीडियो में, you are watching my YouTube channel, Tech Explainer इंटी चली जानते कुछ बड़ी है सबसे पहले हम लोग बात करतें दोस्तों कि यह OnePlus Nord Line है क्या चीज़, दोस्तों यहाँ पर सबसे पहल rumors फैले थे, जिसके according इसका नाम पता चला था, OnePlus 8 Lite और उसके बाद में वो OnePlus Z हो गया दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है, सचा यही है कि OnePlus Nord 1 पूरी की पूरी सीरिस होने वाली है, जिसे OnePlus 21 जलाई को reveal करने वाला है Company ने recently कहाता है कि customers उनके ऐसे भी है, जो कि चाते है प्रीमा स्मार्टफोन लेकि उनको affordable price में स्मार्टफोन चाहिए, प्राइस ज्यादा ना हो इसलिए हम लोग Nord series को लेकर के आ रहे हैं आपको याद होगा दोस्तो OnePlus 1 स्मार्टफोन लाँच हुआ था इंडिया के अंदर में, उस वक्त इस स्मार्टफोन ने कंपेट किया था सीधे सीधे Google और Samsung की स्मार्टफोन के साथ में दोस्तो आखरी स्मार्टफोन OnePlus का अभी रहा था OnePlus 8 Pro जाकी सबसे expensive स्मार्टफोन था OnePlus की तरब से तो आभी भी OnePlus की strategy यही है दोस्तो OnePlus Nord का जो भी स्मार्टफोन अभी लाँच होने वाला है वहाँ पर यह सीधे सीधे Samsung के A-series वाले स्मार्टफोन से और Google के Pixel device से compare करने वाला है दोस्तो तो यहाँ पर company के strategy यही है कि यहाँ पर हमें अगर grow करना है स्मार्टफोन मार्केट इंडर्स्ट्री में तो हमें different price point पर स्मार्टफोन उतारना पड़ेगा अब बत करते हैं कि OnePlus Nord का design कैसा है दिखने में कैसा स्मार्टफोन है तो दोस्तो यहाँ पर इसका सबसे पहला rumor जो था design के बारे में वो 2019 में आया था और लोगों ने यहाँ पर इसका नाम guest किया था OnePlus 8 Lite देखने में तो काफी सारे design देखने को मिल गए थे लेकिन final appearances का कूछ और ही है यह जो image आप देख पा रहे हो इसमें आपको complete design को describe करना तो मुस्ट के लिए लेकिन यहाँ पर आपको एक बड़ी display दिखाई दे रही है OnePlus alert slider है और power button है इस वाल images में आपको front panel का look देखने को मिल रहा है जहाँ पर आपको dual selfie camera model display आफ होने के बाद भी clearly दिख रहा है उसके बाद में back panel का design भी आपको देखने को मिल जा था जहाँ पर आपको vertical camera setup मिल रहा है जो कि अपने 4 camera sensor के साथ आएगा माना कि दोस्तों ये clear images नहीं है लेकिन यहाँ पर accurate images है दोस्तों यहाँ पर ऐसा ही कुछ होने वाला है दोस्तों इस smartphone को देख करके तो ऐसा लग रहा है जिसे कि ये Realme X55G का rebranded version होने वाला है दूआ करना ऐसा कुछ भी नहीं हो अगर आप OnePlus की history को past में जाकर के find out करोगे तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इनके smartphone और BBK electronic brand जो की main brand है उनके smartphone में कुछ ज़्यादा फर्क देखने को आपको नहीं मिलता है ये कड़वा सच्च है एक और चीज बताना भूल गया था smartphone को जो box है वो भी आपको images में देखने को मिल रहा है जो की black and blue color का है उपर नॉड लिखा हुआ है और side में OnePlus लिखा हुआ है दोस्तो अब phone का पुरा look देख लेते हैं ये है असली OnePlus Nord smartphone जो की काफी जबदस लग रहा है इसे देखकर की ये कही Realme X50 का rebranded version तो नहीं है अभी final specification की बात कर लेते है सीधे सीधे दोस्तों यहाँ पे OnePlus का जैसे पहले से record रहा है अपनी smartphone में high end specification देने का OnePlus Nord series वाले smartphone के साथ भी same चीज़े आपको देखने को मिलने वाली है आज की देट में हमें इतना तो पता है कि OnePlus Nord के ये smartphone में आपको Snapdragon 765G smartphone देखने को मिलेगा जो की upper tier mid-range chipset है दोस्तों यहाँ पे आपको एक high level वाला camera setup भी देखने को मिलने वाला है जो की OIS जैसे feature के साथ में आएगा specs में 6.55 inches वाली Full HD Plus flood AMOLED डिस्पले मिलेगी जो की 90Hz refresh rate वाली है at least 6GB of RAM and 128GB of onboard storage मिल जाएगा 4700mAh वाली बैटरी है जो की 33 warp charging को support करेगी और सबसे important चीज़ दोस्तों यहाँ आपको quad camera setup मिलने वाला back panel पे 48MP वाला main sensor होगा 8MP वाला wide angle lens होगा 5MP वाला micro sensor होगा और 2MP का portrait sensor मिलेगा आपको front panel पे 32 प्लस 8MP वाला selfie camera दिया गया है और super AMOLED तो in display fingerprint scanner तो मिलेगा ही मिलेगा 13 जुलाई को Instagram पे OnePlus ने update किया था कि इनका जो selfie camera है वो 105 degree angle के साथ में आने वाला है मतलब जो wide shot अप ले पाऊंगे selfie camera से वो बीना selfie की stick के ले पाऊंगे दोस्तो अभी तक जो smartphone industry में OnePlus का recorder है वो काफी better रहा है तो देखना यही है कि OnePlus Nord के जो smartphone आने वाले है उनका performance कितना better मिलेगा आपको तो दोस्तो यहाँ पे cameras को लेकर के थोड़ा सा मुझे tension हो रहा है OnePlus Nord के launch होने के बाद में इसे आप लोग कहा से और कितने रुपए में खरीद पाऊगे यह दो चीजे जो है अभी भी pending में पड़ी हुई है दोस्तो 21 जुलाई को smartphone launch होने वाला है और इसके pre-orders भी start हो चुके company के CEO ने hint दिया था दोस्तो कि यह smartphone आपको इंडिया के अंदर 35,000 के आसपास में मिलने वाला है तो इंडिया में इस smartphone अगर हम लोग गेस करते हैं तो 25,000 से लेकर के 30,000 के बीच में आ सकता है एक hint to do हमें आपको OnePlus 8 Pro आया था जिस price range में उसका आधा आपको OnePlus Nord वाला smartphone मिलेगा तो दोस्तो यही थी OnePlus Nord के बारे में पूरी की पूरी information, images भी देख लिए आप लोगों ने आप बताए कमेंट आउस में comment करके कि आपको यह smartphone की तरीके का लग रहा है क्या यह Realme X55G का एक rebranded version होगा या फिर कुछ अलगी smartphone होगा और सुबह मैंने एक poll रखा था जिसमें मैंने आपको पूछा था कि OnePlus Nord smartphone का price क्या होगा तो लगबग लगबग आदे से ज्यादा लोगों ने यही खाता कि यहाँ पे इसका price under 25,000 रूपीज होने वाला है तो देखते कि क्या pricing के साथ में OnePlus Nord वाला smartphone आता है फिलाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में अगर यह वीडियो पसंदागे वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे अपने दोस्तों तो बीच में चैनल सस्क्राइब नहीं किया, सस्क्राइब करके रख दीजिए, क्योंकि इस तरीकी की डेली टाइक वीडियो से आपको इस चैनल पर मिलने वाली है, तो फिलाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए, बाई!